अधिकतर हम व्रत के लिए कुछ नमकीन ही बनाते हैं और आलू से बनी हुई चीज़ें ही बनाते हैं, लेकिन आज हम आलू से बनी हुई चीज़ें ना बना करके बनाएंगे कुछ नया, कुछ ज़्यादा स्पेशल और बहुत ही टेस्टी। तो चलिए आज हम बनाते हैं गाजर से बहुत ही लाजवाब सा गुलगुला, इतना टेस्टी जिसे आप एक बार बना कर खाएंगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे, क्योंकि ये मीठा मीठा सा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
बहुत ही टेस्टी मीठा मीठा सा गुलगुला बनाने के लिए हमने लिया है आधी कटोरी के करीब सिंघाड़े का आटा। सिंघाड़े के आटे में हम डालेंगे पिसी हुई चीनी। चीनी थोड़ी ज़्यादा मात्रा में डालें क्योंकि ये जितना ज़्यादा मीठा मीठा सा लगता है उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और मीठापन करने के लिए पिसी हुई चीनी का ही इस्तेमाल करें ताकि ये जल्दी से घुल जाए। इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा खरबूजे का बीज, बहुत ही थोड़ी सी किशमिश, कटे हुए बादाम और पिसी हुई इलायची पाउडर। आप इसमें अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं या आप इसे बिना ड्राई फ्रूट्स के भी बना सकते हैं। बहुत ही थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से घोल लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एकदम गाढ़ा घोल तैयार करना है। घोल बिल्कुल भी पतला नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इस तरीके से गाढ़ा सा बैटर तैयार कर लिया है। अभी हम इसको ढक देते हैं और पाँच मिनट तक इसे हम अच्छे से फूलने देते हैं। जब तक ये फूलेगा तब तक हम गाजर पीस कर तैयार कर लेंगे। तो हमने दो गाजर को धुल कर छील कर इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके लिए हैं। इसे मिक्सी के जार में डालकर एकदम बारीक पीस लेना है। अब ये पीसी हुई गाजर को डालेंगे इस बैटर में और इसको भी इसी के साथ अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप गाजर नहीं डालना चाहते हैं तो आप ऐसे भी बना सकते हैं, लेकिन गाजर डालेंगे तो टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। गाजर डालने के दो फायदे हैं, एक तो ये बिल्कुल भी फटेगा नहीं, यानी कि गुलगुला बनेगा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बिल्कुल भी तेल में नहीं फटेगा। दूसरा ये कि गाजर डालने से ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाता है, तो इसे ज़रूर डाल लें। कढ़ाई में हमने मूंगफली का तेल गरम किया है। अब हम इसकी छोटी-छोटी सी ऐसे पकौड़ियाँ बनाएंगे, यानी कि इसे पकौड़ियों का शेप देंगे। आप चाहें तो इसके छोटे बड़े जिस भी शेप में आप इसे बनाना चाहें उस शेप में इसे बना सकते हैं। मैं इसे मीडियम साइज के बना रही हूँ, ना ही बहुत ही ज़्यादा छोटे और ना ही बहुत ही ज़्यादा बड़े, बिल्कुल मीडियम साइज में, क्योंकि ये फूलते भी हैं। गैस के फ्लेम को मीडियम रखना है। जब ये एक तरफ हल्का हल्का सा सुनहरा होने लगे तब हम इसे पलटना शुरू करेंगे और इसे फिर बीच बीच में अलटते पलटते हुए हल्का सा सुनहरा होने तक डीप फ्राई कर लेना है। जैसे जैसे ये सुनहरा होने लगे गैस के फ्लेम को लो कर दें और लो फ्लेम पर इसे डीप फ्राई कर लें।
और इसे गर्मा गर्म सर्व करें। मीठा मीठा सा बहुत ही लाजवाब और सौंधापन भी बहुत ही बढ़िया रहता है। तो इसे एक बार बनाइएगा, खाइएगा और कमेंट भी ज़रूर करिएगा कि गाजर से बना हुआ ये टेस्टी सा गुलगुला आपको कितना ज़्यादा पसंद आया। मैं आपको इसे तोड़ के दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। तो इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे, यानी कि गर्मा गर्म इसे खाएंगे तो आप इसको एकदम सॉफ्ट सा पाएंगे और इसे थोड़ी देर रख देंगे। जैसे जैसे ये ठंडा होगा थोड़ा सख्त हो जाएगा, लेकिन ठंडा होने पर भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप इसे बना करके दो दिन तक रख सकते हैं और दो दिन तक इसे आराम से खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बनाना बहुत आसान होता है और vrat के लिए एकदम बढ़िया वाली रेसिपी है। तो इसे बनाइए, खाइए और ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को आगे भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों, आपको ये लाजवाब से व्रत वाले गाजर के गुलगुला बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे ही टेस्टी टेस्टी लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।